यूक्रेन के बाद फिनलैंड और स्वीडन भी रूस के निशाने पर, नाटो में शामिल होने की संभावना पर दी धमकी। अरुणाचल प्रदेश में भूकंप के झटके पांच दशमलव तीन मापी गई तीव्रता। कोरोना की रफ्तार बढ़ते ही दिल्ली सरकार का स्कूलों को लेकर सख्त फैसला, केस मिलते ही बंद होंगे स्कूल। श्रीकृष्ण जन्मभूमि विवाद मामले पर मथुरा कोर्ट में सुनवाई आज, तेरह दशमलव तीन सात एकड़ जमीन को मुक्त कराने की है मांग। यूपी में फिर चली तबादला एक्सप्रेस, चौदह I P S अफसरों के हुए तबादले। नमस्कार, मैं हूं मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं प्रदेश का विश्वसनीय चैनल prime TV. चलिए शुरुआत करते हैं यूपी बुलेटिन की। दिल्ली के स्कूलों में कोरोना के बढ़ते मामलों के मद्देनजर सरकार ने अहम फैसला लिया है। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने दिल्ली के स्कूलों के लिए नई कोविड गाइडलाइन जारी कर दी है। उन्होंने कहा कि कोरोना को ध्यान में रखते हुए दिल्ली के स्कूलों के लिए कोविड एस ओ पी जल्द जारी की जाएगी। साथ ही उन्होंने कहा कि पिछले चार दिनों में दिल्ली के स्कूलों में कोरोना संक्रमण के चार पांच नए मामले सामने आए हैं, लेकिन ये सभी स्कूल नहीं आए थे। जाहिर है कि अब दिल्ली सरकार स्कूलों में बढ़ रहे कोरोना संक्रमण से निपटने के लिए जल्द ही दिशा निर्देश जारी करेगी। उत्तर भारत के ज्यादातर राज्यों में भीषण गर्मी पड़ रही है। दिन के समय तेज धूप जैसे आसमान से आग बरस रही है। बढ़ते तापमान के साथ लू के थपेड़ों से भी लोग परेशान हैं। भारतीय मौसम विभाग के मुताबिक पूर्वी राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड, गुजरात, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और चंडीगढ़ के अलग अलग हिस्सों में भीषण लू चलने की संभावना है। वहीं यूपी की राजधानी लखनऊ में न्यूनतम तापमान छब्बीस जबकि अधिकतम तापमान चालीस रहने का अनुमान आज जताया गया है। गोरखपुर के कोतवाली थाना क्षेत्र अंतर्गत हठी माई रोड के बगल एक आवास में भीषण आग लग गई और ये आग इतनी भीषण थी कि आग की चपेट में आने से एक चारपहिया वाहन समेत कई साइकिल जलकर राख हो गई। वहीं घर से धुआं निकलता देखकर मौके पर मौजूद लोगों ने इसकी जानकारी पुलिस और दमकल विभाग को दी, जिसकी सूचना मिलते ही मौके पर पहुंचे दमकल कर्मियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। साथ ही फायर ब्रिगेड के सी ई ओ ने ऑक्सीजन लगाकर अपने एक साथी के साथ घर में मौजूद बच्चों और पालतू जानवरों को घर से बाहर निकालने में सफलता हासिल की है।
ये हट्टी माता मंदिर के पास मारुति संस्था है घोष कंपनी कोने पे। अजय जायसवाल जी है जो भारतीय जनता पार्टी पूर्व नेता है और इस समय व्यापारी नेता भी हैं वो, उनका ये आवास है। यहाँ पे हॉस्टल भी चलता है ऊपर, नीचे उनका गाड़ी रखी हुई है, अचानक उसमें आग लगी हुई थी जिसमें साइकिल वगैरह था, लेकिन कोई ये नहीं जान पाया कैसे लगा। वो तो मोहल्ले के आते जाते लोग देखे हैं, अभी लोग सूचना दिए हैं दमकल को, पुलिस वालों का बेचारा आए हैं, प्रशासन आ गई है, उसको आग पर काबू पाने की कोशिश कर रही है अभी।
हाडी माता का मंदिर के पास में एक गली में एक अपार्टमेंट टाइप का छोटा सा है, जिसमें एक कार खड़ी थी जिसमें आग लग गई थी और कार अंदर खड़ी होने से पूरा मकान में धुआं भर गया था। उसमें काफ़ी लोग फंस गए थे और दो उसमें कुत्ते भी, जो कार के ऊपर एक छोटा सा दो छत्ती टाइप का बना था, दो जानवर थे उसमें, एक लेब्राडॉग था और एक जो है पामेलियन थे, दो कुत्ते थे और पूरा धुआं भर गया था। लो, हम लोग फायर फाइटिंग करते हुए यहाँ के लोगों द्वारा बताया गया फंसे हैं, उनको हम लोग सबको सुरक्षित छत पे कर लिया गया और जो कुत्ते थे बंधे हुए थे उनको मैं स्वयं ब्रीदिंग ऑपरेटर पहन के और अपने एक सहयोगी निर्भय के साथ ब्रीदिंग ऑपरेटर पहन के, बी एस सेट पहन के दोनों आदमी हम लोग धुएं में घुस के उस जो गेट था कुत्ते का उसको लाक हम लोगों ने खोला और बड़ा वाला कुत्ता तो आवाज़ देने पे बाहर निकल आया, लेकिन जो छोटा वाला था वो और एक छोटी सी चौकी टाइप की थी जिसमें वो दुबक के नीचे घुस गई थी। थोड़ा जानवर से डर लगता है कि अपने परिचित लोगों को ही मानते हैं, काट भी सकते थे, लेकिन उनका जान बचाना था, काटने का कोई मतलब नहीं था। उनको दोनों को हम लोग गोदी में उठा लिए और धुएं से सुरक्षित बाहर निकाल के आए। उनकी बहुत सांसें फूल रही थी और दम घुट रहा था। उनको पूरी तरीके से दोनों जानवर और बाकी लोग सुरक्षित हैं। अस्पताल के लिए इसे फर्स्ट एड के लिए भेज दिया गया है, लेकिन कोई रिस्क की बात नहीं है, वो पूरी तरीके से सुरक्षित हैं।
खबर यूपी के एटा जिले से है, जहां वृद्ध की कुछ लोगों ने गोली मारकर हत्या कर दी। बताया जा रहा है कि वृद्ध के साथ इन लोगों की पच्चीस साल पुरानी रंजिश चल रही थी। आपको बताते चले कि ये पूरा मामला जनपद के थाना सकीट क्षेत्र के अंतर्गत गांव रजपुरा का बताया जा रहा है। वह बुजुर्ग की हत्या के बाद परिजनों में कोहराम मच गया, जहां घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और मामले की जांच पड़ताल में जुट गई। वहीं पुलिस के अन्य आला अधिकारी भी मौके पर पहुंचे और मृतक के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भी भेज दिया है।
कीट पुलिस को सूचना मिली कि मुनेश चंद नाम के व्यक्ति की गोली मारकर हत्या कर दी गई। प्रथम दृष्टया छानबीन से पाया गया कि मुनेश चंद के पारिवारिक परिजन की आज एक स्वाभाविक मौत हुई थी, जिसमें शामिल सभी लोग हो रहे थे। उसी दौरान ये घटना घटित हुई। प्रथम दृष्टया छानबीन से पारिवारिक रंजिश पच्चीस वर्ष पुराने मुकदमे को लेकर के उसके कारण ये घटना हुई है। मौके पे पुलिस मौजूद है।
कुशीनगर में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती बेहद ही हर्षोल्लास के साथ मनाई गई। वहीं इस अवसर पर कार्यक्रम के मुख्य अतिथि गोरखपुर के डी आई जी रहे। इस दौरान उन्होंने कहा कि पुष्प अर्पित करने के साथ ही उन्होंने कहा कि दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम की शुरुआत होगी, जिसके बाद उन्होंने दीप प्रज्वलित करते हुए कार्यक्रम की शुरुआत की। जहां इस अवसर पर S C S T act के तहत दर्ज मुकदमे के वादी व्यक्तियों की बात डी आई जी ने सुनी और आश्वासन दिया कि उनको जल्द न्याय मिलेगा। तो आपको बताते चले कि खबर ये कुशीनगर से बता रहे हैं, जहां पे धूमधाम के साथ बाबा साहेब की जयंती मनाई गई। इस दौरान गोरखपुर के डी आई जी ने पहले बाबा साहेब की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया, उसके बाद ही लोगों की समस्याएं भी सुनी और लोगों को यह आश्वासन दिया कि जल्द ही उनको न्याय दिया जाएगा।
अंबेडकर जयंती के इस अवसर पर हमारे गोरखपुर परिक्षेत्र के सभी थानों में पिछले पाँच साल में जो शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के मुकदमे जितने लोग लिखवाए उन वादियों का एक सम्मेलन किया गया। साथ ही साथ शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के जो जनप्रतिनिधि हैं उनको भी बुलाया गया है और उनसे एक फीडबैक सेशन था, सम्मेलन किया गया, उनके सुझाव मांगा गया कि आगे पुलिस के कार्यप्रणाली में क्या सुधार वो चाहते हैं। कि एक अच्छा इंटरेक्शन सेशन था। पूरे रेंज में आज हम लोग ये आयोजन किया है। उसी संदर्भ में मैं इस कसिया।
आगरा में धूमधाम के साथ अंबेडकर जयंती मनाई गई, जहां जगह-जगह पर मंच लगाए गए और मंच पर बैठे लोगों ने निकल रही झांकियों का फूल की वर्षा के जरिए स्वागत किया। आपको बता दें कि बीते दो वर्ष से लगातार अंबेडकर जयंती के प्रोग्राम को कोरोना वायरस के कारण स्थगित कर दिया जा रहा था, लेकिन इस बार अंबेडकर जयंती को आगरा में पहले से कहीं ज्यादा हर्षोल्लास के साथ मनाया गया।
परम पूज्य संविधान शिल्पी बाबा साहब की एक सौ इकतीसवीं जयंती बहुत ही धूमधाम से मनाई जा रही है। ऐसे आप देख रहे हैं लोगों में कितना उत्साह है। और बाबा साहब ने जो हमें मूल मंत्र दिए, शिक्षित बनो, संगठित रहो, संघर्ष करो, हम उन मूल मंत्र पर चलने का प्रयास कर रहे हैं। और ये जो मूल मंत्र जो बाबा साहब ने दिए हैं, ये समाज को मूल मंत्र नहीं, पूरे देश के मूल मंत्र है। क्योंकि बाबा साहब पूरे देश के ऐसे महापुरुष हैं कि ऐसे महापुरुष सदियों में पैदा होते हैं।
ये बाबा साहब अम्बेडकर की ये जयंती बनाई जा रही है दो साल के बाद और एक सौ इकतीस के बाद बनाई जा रही है और इस समय पूरे देश पूरे भारतवर्ष में बनाई जा रही है। और हम आप सभी को संदेश देना चाहते हैं कि सभी इस इस बार की अच्छी है और भी अच्छी बनाई जाए।
संविधान के रचयिता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की एक सौ इकतीसवीं जयंती बड़े धूमधाम से मनाई जा रही है। इस वक्त हम मौजूद हैं आगरा के बिजलीघर चौराहे पर आप तस्वीरों में देख सकते हैं, यहाँ पर जगह जगह झांकियाँ भी निकाली जा रही हैं और जगह जगह पर स्टेज लगाकर उनका स्वागत भी किया जाता है। आपको बता दें कि आगरा दलितों की राजधानी भी कहा जाता है। यहाँ पर बड़े हर्षोल्लास के साथ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती मनाई जाती है, लेकिन पिछले दो साल से कोरोना काल की वजह से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती को स्थगित भी कर दिया गया था। लेकिन इस बार पुलिस प्रशासन की अगर बात करें तो प्रशासन के चाक चौबंद इंतजामात भी किए गए हैं और भीमराव अंबेडकर की जयंती बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाई जा रही है। आपको बता दें कि भीम नगरी इस बार सेवला में लगाई गई है, लेकिन बिजली घर पर बड़ी संख्या में दलितों की आबादी है, इस कारण यहाँ पर बड़ी संख्या में भीड़ भी एकत्रित है। अपने सहयोगी राशिद हुसैन के साथ जीशान अहमद, prime TV, Agra.
Uttar Pradesh के बस्ती जिले में एक दर्दनाक हादसा हो गया। ये वाल्टरगंज थाना के बासी मार्ग के पैड़ा चौराहे के पास शराब के नशे में डी सी एम चालक ने ऑटो रिक्शा और बाइक सवार को टक्कर मार दी। इस हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई। डी सी एम चालक गाड़ी को टोल प्लाजा के पास छोड़कर मौके से फरार हो गया, जिसे पुलिस ने अपने कब्जे में लेकर अब आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। हादसे में एक व्यक्ति की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि पांच लोग गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया और पुलिस साथ ही इस मामले की जांच पड़ताल में भी अब जुट गई है।
लगभग सवा दो बजे आज दोपहर में रुधौली तरफ से एक डी सी एम जो डी एल नंबर की है वो आ रही थी, एक सवारी की टेम्पो थी, उस पर टक्कर मारी है। टक्कर काफ़ी गंभीर किस्म की थी। मौके पर ही एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई और तीन लोग काफ़ी गंभीर रूप से घायल हैं, जिनको जिला अस्पताल भिजवा दिया गया है। रास्ते में भागते वक्त डी सी एम ने गौरा में और एक अन्य स्थान पर भी कुछ वाहनों को टक्कर मारी, जिसमें एक दो लोग और भी घायल हुए हैं और पुलिस की घेराबंदी करके उसको बड़े बन के आसपास पकड़ लिया गया है।
I P L पंद्रह में गुजरात का सामना राजस्थान से हुआ। इस मैच में गुजरात ने जीत हासिल कर ली है। एक सौ तिरानवे रन के स्कोर का पीछा करते हुए राजस्थान की टीम सिर्फ एक सौ पचपन रन ही बना सकी। गुजरात की ये चौथी जीत है। एक सौ तिरानवे रन के स्कोर का पीछा करते हुए राजस्थान की शुरुआत खराब रही। देवदत्त बिना खाता खोले ही आउट हो गए। उनके आउट होने के बाद भी बटलर ने आक्रामक खेल दिखाया। उन्होंने चौबीस गेंदों में चौवन रन की पारी खेली। उनके आउट होने के बाद कोई भी बल्लेबाज कुछ खास कमाल नहीं कर सका। हेटमेयर ने उनतीस रन की पारी खेलकर टीम को लक्ष्य के करीब लेने की कोशिश की। उनके आउट होने के बाद पराग और नीशम ने पारी को आगे बढ़ाया। यूपी बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।